नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे टेकनोलोजी के दिगज इस्टीव जोब्स के एक फेमस स्पीच के बारे में यह स्पीच हमें न केवल सफलता के बारे में बलके जीवन के कई महत्वपोर्ण पहलूओं के बारे में भी हमें सिखाता है तो चलिए सुरू करती हैं इस्टीव जोब्स ने 2005 में इस्टेनफोर्ड वी स्विध्यालय में एक बेहत इंस्पिरेशनल स्पीच दिया था इस स्पीच में उन्हों अपने जीवन के अनुभवों को साजा किया और कुछ महत्वपोर्ण सबग सिखाए नमबर वन डॉट कनेक्टिंग के बारे में जोब्स ने अपने कॉलेज की दिनों का जिक्र करते हुए कहा कि उन्होंने रीट कॉलेज में दाखिला लिया लेकिन उन्हें जल्दे मसूस हुआ कि या उनकी पसंद का नहीं है उन्होंने कॉलेज छोड़ने का फैसला किया लेकिन कुछ खास विशियों में रूची बनाए रखी उन्होंने कैलिग्राफिका पाठिक्रम लिया जो बाद में उन्हें अपने प्रोड़क्त मेकेंटोस के डिजाइन में बहुत मददगार साबित हुआ जोबस ने कहा आप अपने जीवन के अनुभावों को पीछे मुर कर देख सकते हैं लेकिन आगे देखती भी नहीं उन्होंने अपने करियर के कठिन समय का जिक्र किया जब उन्हें एपल कमपनी से निकाला गया यहां उनके लिए एक बड़ा जटका था लेकिन इस असफलता ने उन्हें कुछ नया करने का सहस दिया उन्होंने नए प्रोजेक्ट पर काम करना सुरू किया जिन में पिक्सर एनिमेशन और नेक्स्ट सामिल थे उन्होंने कहा आपको इस्वास करना चाहिए कि कुछ चीजें आपके दिल में सही है कभी-कभी असफलताएं ही आपको आगे बढ़ने का रास्ता दिखाती है जोबस ने यह भी कहा कि यदि आप अपने काम को पसंद नहीं करते हैं तो आप कभी भी सची सफलता हासिल नहीं कर सकते उन्होंने अपने जीवन में जो कुछ भी हासिल किया उसमें जुनुन होना जरूरी था उन्होंने दर्सोंकों को सलहा दी अपने दिल की सुने और जो आप करते हैं उससे प्यार करें यही आपकी सफलता की कुझी है नमबर फोर मृत्यू का सामना उन्होंने मृत्यू के बारे में भी बात की जोबस ने कहा कि मौत एक बहुत महतोपोन पहलू है क्योंकि यह हमें याद दिलाती है कि समय सीमित है आपका समय सीमित है इसलिए इसे दुसरों के जीवन जीने में बरबाद ना करें किसी और के इस्टे हंगरी इस्टे फोलिस हमेशा कुछ नया सीखने के लिए भूके और मुर्ख बने रहो यह जीवन का सबसे बड़ा सबक है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर अगले किसी और मोटिवेशनल वीडियो के साथ अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमें अपने विचार कमेंट में बताएं धन्यवाद